नमस्कार दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों हमाच बात करने वाले हैं आज के मेस रासी फल के बारे में कि आज का दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहेगा दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चै मेदार व्यक्ति का मार्ग दर्शन आपके लिए सायक रहेगा और साथ ही पिछली गल्तियों से सबक लेकर वर्तमान को बहतर बनाने का प्रियास होगा तता उचित आत्मिश्वास के साथ एक नई सुरुवात करेंगे और सामाजी गदी विदियों में आपका योगदा रहेगा साथ ही पिछले समय से किसी नजदी की संबंदी से चल रहे विवाद में सुधार आएगा और आर्थिक कारियों में रुची बढ़ेगी घर में पिरियों संबंदीयों का आगमन होगा और आपसी विचारों के आगान पिर्दान से विवार में सकारात्मक परिवतन आएगा कोई विशेश जानकारी भी आपको हासिल हो सकती है या दोस्तों जमीन जादात से जुड़े मामलों में सावधानी बरते हैं पैसों के लेंदेन में सतर्क रहे हैं जरासी ना समझी आपको मुसीबत में भी डाल सकती है इसलिए अपनी छमता पर विश्वास रखें और इस समय यात्रा को लेकर भी विशेश जावधानी करते हैं और अभी किसी विश्वाइश से सम्मधित कोई भी नया प्रोजेक्ट या काम से सम्मधित योजना आप बना सकते हैं परन्तु थोड़ा समल कर रहें परन्तु अभी इन योजनाओं को क्रियानिवित ना करें क्योंकि उचित समय पर किये गए कारियों के परिणाम हनुकुल होंगे योजसाई गती विदियां सामाने रहेंगी अपनी योगता और काबलियत की वज़े से अपने कारियों को गती दे पाएंगे और आफिस के कारिया का कारिया भारा दिख रहेगा जल्दबाजी में लियागा फेसला आपके लिए नुक्सान दायक रहेगा जो लोग आपकी मदद करना चाहते हैं ऐसे लोगों से जुड़े रहने की आप पोसिस करें दोस्तों केरियर से संबंदित लक्षय का दबाव जरूरत से अधिक बनाए रखना हो आपके कारिया करने की छमता पर प्रभाव डालेगा घर परिवार में आज मानसिक रूप से हेल्दी रहने के लिए परिवार में खुशी का महवल होना बहुत और बहुत जरूरी है सारा दिन जब आप काम की तनाव से बाहर निकल कर घर लोटते हैं तो अपने घर में खुशियों के दोपल बिताना चाहते हैं इससे आपका परिवार आपकी हर संबव मदद करेगा और आपका जीवन साती और बच्चे आपके तनाव को कम करने में सहक सिदोंगे दोस्तो पारिवारिक जीवन खुशन उमार बना रहेगा इसलिए अपनों को थोड़ा समय प्रिदान करें आपका जीवन साती आपकी हर गल्ती को नजर अंदाज कर देगा और आपके जीवन में प्यार का एक नया रंग भर देगा दोस्तो स्वास्ते संबंदित परिशानी दूर करने के लिए आप इस समय सतर करें चोकन रहें क्योंकि वाइरल सर्दी जुकाम बुखार खासी जैसी स्वास्तंबंदित समय सें उत्मन हो सकती है इसलिए गरम पानी का आप सीवन करें सुबह साम और रोजाना योग करें प्राणायम के व्यायम करें और दिक स्वास्त रहें